हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पुराणों में वर्णित दिव्य हथियारों, sudarshana chakra के बारे में जानेंगे। sudarshana chakra एक दिव्य चक्र है, जिसका श्रेय हिंदू धर्मग्रंथों में विष्णु को दिया जाता है। sudarshana chakra को आमतौर पर विष्णु के चार हाथों के दाहिने पिछले हाथ पर चित्रित किया गया है, जो पांचजन्य, शंख, कौमोदकी, गदा भी धारण करते हैं। पद्म, कमल। ऋग्वेद में sudarshana chakra को समय के पहिए के रूप में विष्णु का प्रतीक कहा गया है। बाद में चक्र एक आयुध पुरुष, मानवरूपी रूप के रूप में उभरा, विष्णु के एक उग्र रूप के रूप में, जिसका उपयोग राक्षसों के विनाश के लिए किया गया था। एक आयुध पुरुष के रूप में देवता को चक्रपीरुमल या चक्रतलवार के नाम से जाना जाता है। शब्द साधन। सुदर्शन शब्द दो संस्कृत शब्दों से बना है, सु सु, जिसका अर्थ है अच्छा, शुभ, और दर्शन दर्शन, जिसका अर्थ है दृष्टि। चक्र शब्द की उत्पत्ति क्रम क्रम या रित, आरटी या क्री क्री धातु से हुई है और इसका कई अर्थ हैं, गाड़ी का पहिया, सूर्य के रथ का पहिया या रूपक रूप से समय का पहिया। तमिल में sudarshana chakra को चक्र तलवार के नाम से भी जाना जाता है। साहित्य। ऋग्वेद में sudarshana chakra को विष्णु के प्रतीक के रूप में और समय के पहिए के रूप में उल्लेख किया गया है। महाभारत में दिव्य चक्र को कृष्ण के हथियार के रूप में दिखाया गया है, जिसे विष्णु के साथ पहचाना जाता है। सम्राट युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में देवता sudarshana chakra से शिशुपाल का सिर काट देते हैं। उन्होंने इसका उपयोग कुरुक्षेत्र युद्ध के चौदहवें दिन के दौरान सूर्य को अस्पष्ट करने के लिए भी किया था। कौरवों को धोखा दिया गया, जिससे अर्जुन को अपने बेटे की मौत का बदला लेने के लिए जयद्रथ का वध करने की अनुमति मिल गई। रामायण में कहा गया है कि sudarshana chakra का निर्माण दिव्य वास्तुकार विश्वकर्मा द्वारा किया गया था। विष्णु ने चक्रवन नामक पर्वत की चोटी पर हयग्रीव नामक दानव का वध कर दिया और उससे चक्र छीन लिया। पुराणों में ये भी कहा गया है कि sudarshana chakra का निर्माण विश्वकर्मा द्वारा किया गया था, जिसमें इसकी उत्पत्ति के संबंध में एक किंवदंती है। विश्वकर्मा की बेटी संजना का विवाह सूर्य देव सूर्य से हुआ था। हालांकि उसकी पत्नी की तेज रोशनी और गर्मी के कारण वह उसके पास नहीं जा सकी। जब उसने अपने पिता को इस बारे में बताया तो विश्वकर्मा ने सूर्य का तेज कम कर दिया ताकि उनकी बेटी उनके पास रह सके। सूर्य के तेज से विश्वकर्मा ने तीन दिव्य वस्तुएं उत्पन्न की: हवाई वाहन पुष्पक विमान, शिव का त्रिशूल और विष्णु का sudarshana chakra. दक्ष यज्ञ में सती के आत्मदाह के बाद दुखी शिव उनके निर्जीव शरीर को लेकर घूम रहे थे और गमगीन थे। उन्हें पीड़ा से मुक्त करने के लिए विष्णु ने सती की लाश को इक्यावन टुकड़ों में काटने के लिए sudarshana chakra का उपयोग किया। माना जाता है कि देवी के शरीर के इक्यावन हिस्से पृथ्वी भर में बिखरे हुए हैं, जिन्हें शक्तिपीठों के रूप में पूजा जाता है। विष्णु ने राजा अम्बरीश को उनकी भक्ति का पुरस्कार देने के लिए sudarshana chakra का वरदान दिया। समुद्र मंथन के दौरान राहु का सिर काटने और आकाशीय मंदरा पर्वत को काटने के लिए भी sudarshana chakra का उपयोग किया गया था।